सो गाइज Oppo की तरफ से finally Oppo Reno 4 series China में लॉन्च हो चुकी है और ऐसी उम्मीद है दोस्तों कि ये जल्द ही इंडियन मार्केट में भी आपको देखने को मिलेगी। Oppo Reno 4 सीरीज के साथ में दोस्तों इन्होंने अपना पहला फिटनेस स्मार्ट बैंड भी अनाउंस किया है। तो इस वीडियो में गाइज हम बात करेंगे इसी Oppo के स्मार्ट बैंड के बारे में और देखेंगे कि आपके लिए कैसा ऑप्शन होने वाला है। काफ़ी स्टाइलिश डिज़ाइन है और काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर्स के साथ में ये आता है। तो यहाँ पे हम डिटेल में जानेंगे इसकी सभी स्पेक्स के बारे में, वहीं पे इसके प्राइस और इंडिया लॉन्च पे भी हम बात करेंगे। तो स्वागत आप सबका techliver पे, जानकारी के लिए वीडियो में एंड तक जुड़े रहें। और दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी टेक वीडियोज़ मिलती रहें। आप सबको पता है दोस्तों मार्केट में आजकल काफ़ी कंपटीशन है। अगर हम बात करते हैं फिटनेस बैंड्स की, और काफ़ी सारी कंपनीज ने अपने नए fitness band को मार्केट में लॉन्च किया है। चाहे हम बात करें Xiaomi की, Redmi की, Realme की या फिर और कंपनीज की, आपको काफ़ी सारे स्मार्ट बैंड में ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो इसमें एक नया एडिशन होने वाला है जो कि होगा Oppo fitness band. तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों इसकी सभी स्पेक्स के बारे में। इस fitness band के अंदर आपको 1.1 इंच की एक कलर डिस्प्ले दी गई है जो कि एक एमोलेड डिस्प्ले होने वाली है और काफ़ी अच्छा आपको व्यूइंग एक्सपीरियंस प्रोवाइड करवाएगी। इसके अलावा इसके अंदर गाइज आपको 160 से भी ज़्यादा बैंड फेसेस के ऑप्शन देखने को मिलेंगे, तो ये आपको डेफिनेटली काफ़ी पसंद आएंगे और आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग इसमें से चूज़ कर पाएंगे। अगर बात करते हैं फिटनेस ट्रैकिंग की, तो यहाँ पे आपको 12 डिफरेंट स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलेंगे और वहीं पे गाइज आपको आपके सभी इंडोर और आउटडोर वर्कआउट्स के लिए इसमें ट्रैकिंग के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। स्पोर्ट्स मोड के अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे स्टेप काउंटिंग के ऑप्शन, वहीं पे 24/7 हार्ट रेट मॉनिटरिंग देखने को मिलेगी और इसके अलावा आपको देखने को मिलेगी ब्लड ऑक्सीजन मॉनिटरिंग। तो इन सभी फीचर्स के साथ दोस्तों काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस आपको ये प्रोवाइड करवाएगा और अगर आप अपने वर्कआउट्स को ट्रैक करना चाहते हैं काफ़ी ईजी तरीके से, तो ये आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। अगर बात करें नेक्स्ट फीचर की, तो आपके स्मार्टफोन की सभी नोटिफिकेशन इसके ऊपर आ जाएंगी, चाहे हम बात करें कॉल्स की, मैसेजेस की या फिर अलार्म वगैरह की। इसके अलावा आप अपने स्मार्टफोन का म्यूजिक कंट्रोल कर पाएंगे और वेदर वगैरह की भी डिटेल्स आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएंगी। तो ये fitness band दोस्तों ऑलमोस्ट सभी फीचर्स के साथ में आता है जो कि आपको किसी भी fitness band के अंदर देखने को मिलते हैं। और वहीं पे इसके अंदर आपको वाटर रेजिस्टेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आप 50 मीटर्स तक वाटर के अंदर इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर बात करते हैं इसकी बैटरी की, तो आपको 100 हंड्रेड एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, जिसके अंदर आपको 14 डेज का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। एक और इंटरेस्टिंग चीज़ है दोस्तों, वो है इसका डिज़ाइन। ये आपको दो तरह के डिज़ाइन में देखने को मिलेगा। एक तो इसका सिंपल डिज़ाइन है जो कि आपको मैक्सिमम fitness band के अंदर देखने को मिलता है। वहीं पे इसका एक फैशन एडिशन भी है जहाँ पे आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग कलर ऑप्शंस देखने को मिलेंगे और इसके अलावा आपको फ्रेम देखने को मिलेगा मेटल का, तो काफ़ी स्टाइलिश और काफ़ी एलिगेंट डिज़ाइन ये लगता है। अगर बात करते हैं इसके प्राइसिंग की, तो यहाँ पे जो इसका नॉर्मल एडिशन है वो आपको ब्लैक और पिंक कलर में देखने को मिलेगा और ये इक्कीस बाईस सौ रुपये के आसपास मार्केट में लॉन्च हुआ है। वहीं पे अगर बात करते हैं इसके फैशन एडिशन की, तो ये आपको देखने को मिलता है ब्लैक और गोल्ड कलर में और दिखने में काफ़ी स्टाइलिश डिज़ाइन ये लगता है और इसकी प्राइस होने वाली है छब्बीस सताईस सौ रुपये के आसपास। जो इसका फैशन एडिशन है गाइज, वहाँ पे आपको देखने को मिलता है एनएफसी का सपोर्ट, तो ये भी आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल हो सकता है। China में ये स्मार्ट बैंड ऑफिशियली अनाउंस हो चुका है और जल्द ही सेल के ऊपर जाने वाला है। देखते हैं कि ये इंडिया में कब तक आ पाता है। ऐसा उम्मीद है कि रेनो 4 सीरीज़ को जब Oppo India में लेके आएगा तो उसके साथ ही ये fitness band भी आपको देखने को मिलेगा।
ऐसी उम्मीद है दोस्तों कि ये मी बैंड की बात करें या फिर ऑनर वगैरह के बैंड्स की, ये एक अच्छा कंपटीशन दे सकता है और एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। आप हमें बताइए दोस्तों कि आपको ये fitness band कैसा लगा और क्या आप इसके लिए वेट कर रहे हैं। अगर आपका कोई और कमेंट है वो भी आप लिख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और ऐसी टेक वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.